हेलो फ्रेंट बेलकम टू माई यूटूब चैनल आज हम इस चैनल के माध्यम से देखेंगे कक्छा नाइंथ के अंसी आईटी मैद के कुछ महत्वपूर कोशन मान जात कीजिए मान जात कीजिए नौ का तीन बटे दो दिया है तो हम इसको कैसे हल कर सकते हैं बहुत आसान ट् तीन बटे दो तो नौ किसका वर्ग होता है तो हमें पता होना चाहिए नौ किसका वर्ग होता है दो लिखा है तो इसको हम क्या करते हैं तीन गुडे तीन बटे दो बरावर इसका हम क्या करेंगे गुडा कर लेंगे दो गुडे तीन बटे दो बरावर इसका हम क्या करेंग दो से दो डिवाइड हो जाएगा और तीन का वर्ग यानि तीन का क्यूं बरावर हो जाएगा यानि सताइस तीन का क्यूं क्या होता है 27 होता है इसका एक महत्वपूंड सूत्र है याक्स A B बरावर याक्स A B यही सूत्र लगेगा तो यानि हम 3 का वर्ग क्या होगा 3 तरकाई नहोता है 2 बार गुणा करना पड़ रहा है 3 का इसलिए यहां स्क्वेर रख दिये हैं हम क्या करते हैं 3 का वर्ग गुणे 3 बटे 2 2 से 2 डिवाइड हो जाएगा तो 3 के क्यू हो जाएगा 3 तरकाई 3 तरकाई 9 होता है तो नो तरिक 27 यानि इसका एंसर 27 हो जाएगा नेस्ट कोश्चन है दूसरा कोश्चन देखिए 32 की घात 32 का 2 बटे 5 दिया गया है इसको भी हल करना है ऐसे ही नियम से ऐसे ही आसान ट्रिक के मादियम से हम इसको भी हल कर सकते हैं इसमें 32 का 5 लिखा है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे 32 की घात 2 बटे 5 तो यानि हम क्या करते हैं ऐसी संक्षा से गुणा करेंगे जो पांच बार आ जाए तो हमारा दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो देख वाण टू त्री पोर फाइब यानि तू का अब मल्टिप्लाई कर देंगे कोश्टक में बंद करके तू की घाथ तू बटे पच्चीस पांच कर लेंगे अब भी या क्या करेंगे तो कितने बार मल्टिप्लाई हुआ फाइब बार तो हम यहां करेंगे टू की फाइब ठीक है टू का फाइब और टू बटे फाइब दे दिया बरावर टू की घाथ पांच फाइब मल्टिप्लाई टू बटे फाइब 5 हैं फाइब से ऐड़ने पर तू का वर्ग त्यूंक कि यह pernah होता है यानि इसका और फोर हो जाएगा केव ठीक है इसको हम 55 डिवाइट कर दिए इसका उक के आण टू अब गपाहर होता है Indeo होता है इसका यह ढूसक कि अवर फोरwał हो जाएगा असाम में यही फार्मूला का सोत्र सभी सवालों में यही फार्मूला का सोत्र लगेगा ठीक है तो हम देखते हैं तो सोला का चार तो चार बार हम को ऐसी संक्षा से वर करना है तो हम क्या उसी संक्षा ऐसी हो सकती है जो 2 गुडे 2 गुडे 2 गुडे 2 होगा ठीक है 3 की हाथ 4 हो गया आप क्या करना है 2 का पर कितने बार multiply कर रहे है 4 बार तो 2 का 4 यानि 3 बटे 4 बरावर क्या करेंगे 2 का 4 multiply 3 बटे 4 तो 4 से 4 डिवाइड होगा तो 2 का q बरावर क्या होगा आपको 2 का q बरावर क्या होता है 8 होता है 2 का बर्ग जैसे दो दूनी 4 तो 4 दूनी 8 होता है यानि इसका answer correct क्या होगा 8 हो जाएगा है जेस्ट है 1 125 का माइनस एक बटे दो दिया है 100 पचीजा माइनस एक बटे दिया है 12बाव एक सम्झाओं में हम सभी सवालों में सबड़िएं में दीख रहे थे लेकिन इसमें क्या माइनस है इसको अच्छ करेंगे इसी संग्छा से डिवाइड करेंगे मल्टिप्लाई जिसे फाइब और माइनस एक वटे तीन बरावर हम क्या कर लेंगे 5 5 5 5 3 बार 5 का multiply कर लेंगे तो minus 1 वटे 3 हो जाए ठीक है अब कितने बार multiply किये 3 बार तो 5 का Q minus 1 वटे 3 इसमें minus लगा है ठीक है आब क्या करते है 5 जैसे है तो 5 है ठीक है तो 5 का Q multiply minus 1 वटे 3 3 3 कट जाएगा ठीक है हम क्या करते हैं 3 3 काट दिए आप क्या बच रहा है 5 minus 1 बच रहा है तो हमारा S में क्या हो जाएगा हम लिख भी सकते है minus जिसे 5 minus 1 ठीक है 5 minus 1 बरावर हो जाएगा 1 upon 5 ठीक है इसका सूत्र देखिए yax minus a बरावर a वटे yax a होता है ठीक है और एक सूत्र जाना a बाला सभी में लग रहा है yax a b बरावर yax a b लगता है सभी में सूत्र तो यानि हमें एनियम पता होना चाहिए तो हम क्या करनेंगे 5 minus 1 है तो इसका होगा एक बटे 5 इसका correct answer हो जाएगा यानि इसका correct answer एक बटे 5 हो जाएगा वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों विल आइकन बटन को जरूर दवाएं जय हिंद दोस्तों झाल